चीट सत्र को लेकर विधायक राजिन्द शिंग ने बोले कि सरकार ने इस चीट सत्र को लेकर काफी अपिशारेती हैं किसे नोह को लेकर सरकार सकारात्मक हो ऐसा कहते वेशल जनकारावधि को लेकर उन्होंने खेड बिवेक्त द किया विधायक राजेंटर शिंगने हमारे साथ है, हम जानते है कि शीर सत्र का आखरी दीन है और आखरी दीन जो है, क्या बताओगे विधायक राजेंटर शिंगने हमारे साथ है, उनसे जानते है कि शीर सत्र का आखरी दीन है, और आखरी दीन जो है, क्या दिया है शीर सत्र दोज आज नाकपूर अधिवेशन का आखरी दिन है और 10-11 दिन से नाकपूर में विदर्भा में ये अधिवेशन चल रहा है और स्वाबाइक तोर से विदर्भा की लोगों को बहुत सारी आपेक्षा है इस अधिवेशन के माध्यम से होती रहती है खास करके विदर्भा में जो कपास उतपादख है, धान उतपादख है, स्वाइबिन उतपादख है और उनके आलावा भी यहां के जो बेरोजगार यूअक है, महिला है, यूती है और बाकी जो कारखान नी, कारखांडारी और इतरक शेतर में काम करने वारी लोग है इस शीत कालिन अद्वेशन के मात्यम से होती है दस दिन से मैं इस अद्वेशन में उपस्ति था और विदरब के बहुत सारी जो समस्या है प्रशने उस पे भी मैंने हिस्सा लिया उस चर्चा में भी मैंने हिस्सा लिया और मराठारक्षन का भी एक बहुत बड़ा मुद्दा इस अधिवेशन में आया था और पीछले कुछ दिनों पहले गारपीट और जो बरसात हुई थी उसके बारे में भी जो नुकसान कास्तोकारों को आया था उसके बारे भी चर्चा हुई सरकार ने सबी जो वर्ग है उनको खोश करनी की कोशिश की है सरकार के माध्यम से और केंदर सरकार की माध्यम से जितना भी हो सकता है सरकार ने वो पूरी कोशिश की है फिर भी मैं यह मानता हूँ कि यह अधिवेशन और एक हपता और बढ़ाना चाहिए था क्योंकि विदर्ब के प्रश्ण पर ज्यादा चर्चा यहां हुई नहीं है आज ये आखरी दिन पर विदर्ब विकास की 293 का एक प्रस्ताव यहां पर आया है लेकिन आज उस पर ज्यादा चर्चा हुई नहीं और कोई दो-चार दिन और अधिवेशन बढ़ा थे तो अच्छा रहे था तो हमने देखा कि राजिन रशिंग ने इनका कहना है कि कई मुद्दो को लेकर सरकार सकारात मक्तो है लेकिन और जो है शेट सेत्र की कालावदी बढ़ाने की उनकी एक मांग थी वो नहीं हो पाया है कैमेरा परसन अजित कुवर के साथ मैं खशिती जादेश मुबीसियन नियूज नाकपुर